Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का Prelims Booster News Discussion में। आज है 20 June 2020। तो आइए देख लेते हैं आज हमारे पास ऐसे कौन से न्यूज़ एंड आर्टिकल्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। यहाँ पर जो पहला आर्टिकल है वो गरीब कल्याण रोजगार अभियान के बारे में है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी डिसाइड किया है कि वो एक massive rural public work scheme launch करेंगे जिसका नाम होगा गरीब कल्याण रोजगार अभियान। अब देखिए इस अभियान के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। इस अभियान का जो एम है वो ये है कि बहुत सारे लोग कोविड नाइन्टीन की वजह से कई सारे शहरों से वापस अपने गांवों में लौट रहे हैं। तो ये जो रिटर्नी माइग्रेंट वर्कर्स हैं, जो रूरल सिटीजन्स हैं, उन्हें उनके नेटिव प्लेस पे कुछ जॉब, कुछ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवा दिया जाए। इसी उद्देश्य के साथ इस अभियान को लॉन्च किया जा रहा है। कवरेज क्या होगा? इस अभियान के तहत 116 जो डिस्ट्रिक्ट हैं, जो 6 राज्यों में फैले हुए होंगे, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा, इन 116 डिस्ट्रिक्ट्स को इसमें कवर किया जाएगा। मैं नाम रिपीट करता हूं, केवल 6 राज्य ही हैं, तो इनके नाम आप ज़रूर याद रखिए। बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा के 116 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर किया जाएगा गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत। ड्यूरेशन और आउटले के बारे में बात करते हैं। इस कैंपेन को 125 डेज के लिए मिशन मोड पे लॉन्च किया जाएगा और 50,000 करोड़ रुपीस का आउटले सरकार ने इसके लिए रखा है। फीचर्स में देखिए, इसमें 25 different types of work migrant workers को प्रोवाइड करवाए जाएंगे एम्प्लॉयमेंट के रूप में, जो जिसके लिए स्किल्ड है। At the same time rural region में इंफ्रास्ट्रक्चर भी क्रिएट किया जाएगा। इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करने के लिए इस अभियान को दो इंस्टीट्यूशंस का सहारा लिया जाएगा, कॉमन सर्विस सेंटर्स और कृषि विज्ञान केंद्रास। इनके बारे में अभी हम आगे विस्तार से बात करेंगे। जो मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं मैं उनके नाम आपको बता देता हूं। इसमें 12 डिफरेंट मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व हैं। अगर आप चाहें तो मैं नाम ले लेता हूं। Rural development ministry, Panchayati Raj, road transport and highways, mines, drinking water and sanitation, environment, railway, petroleum and natural gas, new and renewable energy, border roads, telecom and agriculture. अब एक बात मैं और स्पेसिफाई करता हूं, किसी अभियान में अगर 12 मिनिस्ट्रीज हैं तो आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, यूपीएससी आपसे नहीं पूछेगी। आपको इस बात को समझना होगा कि किस नेचर के प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है और किस नेचर के प्रश्न आपसे पूछे नहीं जाएंगे। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि हाँ, एक दो नहीं है, 12 हैं, इतने से आपका काम चल जाएगा। तो टॉपिक पढ़ते वक्त हमें कुछ पॉइंट्स को जरूर कॉन्सेंट्रेट करना होता है, इसमें आपको मदद मिल जाएगी। देखिए, इसके पैरेलल एक और सीरीज चल रही है जिसमें Prelims बूस्टर को ही बेस बनाकर 10 एमसीक्यूज डेली बेसिस पे सॉल्व करवाए जाते हैं। इसी प्लेटफॉर्म पर जो इनिशिएटिव है वो कंटिन्यूड है। उसमें 2 क्वेश्चन पर डे आपको मैपिंग के भी दिए जाते हैं। उससे कई सारे फायदे होते हैं। आपके Prelims के करंट अफेयर्स की तैयारी 100% कंप्लीट हो जाती है वहां पे, क्योंकि आपने Prelims बूस्टर तो रेगुलर बेसिस पे सुना ही है, एट द सेम टाइम आप उसी पर बेस्ड 10 एमसीक्यूज भी रेगुलर सॉल्व कर रहे हैं। कई बार होता ऐसा है कि हमने पूरा टॉपिक पढ़ा होता है, लेकिन आप सॉल्व करके देखते हैं तो आपको समझ में आता है अरे ये टॉपिक तो पढ़ा था लेकिन ये पॉइंट मिस हो गया, क्योंकि एक टॉपिक में हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन लेते हैं और इन बिटवीन हम वो इन्फॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट होती है मिस कर जाते हैं जो एग्जाम में पूछी जा सकती है।
तो अगर आप उस पर एमसीक्यू सॉल्व कर लेते हैं तो आप बिल्कुल इस बात को लेकर अवेयर हो जाते हैं कि ये टॉपिक मैंने पढ़ा था और यहाँ से इस पॉइंट पर क्वेश्चन बन सकता है, मतलब यहाँ पर तो मुझे कॉन्सेंट्रेट करना ही करना है। तो आपका पूरा Prelims Booster कंसोलिडेट हो जाता है। कुछ क्वेश्चन आपको एक्स्ट्रा भी मिल जाते हैं कुछ अदर सोर्सेज से, तो थोड़ी तैयारी और कंसोलिडेट हो जाती है। तो कुल मिला के एकदम कॉम्प्रिहेंसिव वे में आप ओवरऑल प्रिपरेशन अपनी कंप्लीट कर लेते हैं और फिर आपको अपने Prelims में कन्वेंशनल पे ही फोकस करना होता है। करंट अफेयर्स का काम आपका लगभग 100% खत्म हो चुका होता है अगर आप Prelims Booster के साथ साथ वो 10 एमसीक्यू भी डेली बेसिस पे सॉल्व कर रहे हैं तो ठीक है। अब यहां पर देखिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कॉमन सर्विस सेंटर के बारे में। कॉमन सर्विस सेंटर जो होता है वो एक स्ट्रेटेजिक कॉर्नर स्टोन होता है नेशनल ई गवर्नेंस प्लान का। ये मई 2006 में लॉन्च किया गया था नेशनल कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत। High quality, cost effective video, voice, data content services इसमें प्रोवाइड करवाई जाती हैं। मैंने ये सब बताया लेकिन आपको हो सकता है समझ में ना आया हो। सामान्य भाषा में बात करते हैं जिसमें समझ में आए। आप जस्ट इमेजिन करिए कि एक गांव है जहां पर एक दुकान खोल दी जाती है। उस दुकान में एक व्यक्ति है जो लैपटॉप कंप्यूटर के साथ बैठा है, जिसके पास यूएसबी भी है, छोटा जनरेटर भी है, उसके पास एक प्रिंटर है, एरिस स्कैन है। वहां पे जाके आप कोई भी इंटरनेट की सर्विस एक्सेस कर सकते हैं, अपना पैन कार्ड बनवा सकते हैं, कोई सर्टिफिकेट निकलवा सकते हैं या सरकार की कोई स्कीम एक्सेस कर सकते हैं, telephone, water, electricity bill pay कर सकते हैं, कोई एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। ये सारी सर्विसेज आपको एक ही जगह पे मिल जाती हैं। That's why इसका नाम है कॉमन सर्विस सेंटर। अब देखिए, एक व्यक्ति जो शहर में रहता है वो इस चीज़ की इंपॉर्टेंस को नहीं समझ सकता। बहुत सारे ऐसे गांव होते हैं जहां पर उनकी दूरी मेन मार्केट से 5 से 7 किलोमीटर दूर है। अगर किसी व्यक्ति को कोई इंटरनेट की सर्विस एक्सेस करनी है तो उसे उस मार्केट में जाना होता है या सिटी में जाना होता है। लेकिन अगर उसके गांव में ही एक कॉमन सर्विस सेंटर खुला हुआ है जिसके लिए सरकार इंसेंटिवाइज भी करती है और ट्रेनिंग भी देती है, तो वो सारी सर्विसेज अपने गांव में ही एक्सेस कर लेता है, तो उसे बहुत फायदे मिल जाते हैं। तो ये जो गरीब कल्याण रोजगार अभियान है इसमें भी इस इंस्टीट्यूशन की मदद ली जाएगी। तो आप समझ गए होंगे कि कॉमन सर्विस सेंटर होता क्या है, एक्चुअली में क्या होता है, आपने पिक्चराइज कर लिया होगा। तो ये एक web enabled e governance service centre होता है जो कि रूरल एरियाज में होता है। वहां पे आप इंटरनेट से रिलेटेड हर प्रकार की सर्विस जाके एक्सेस कर सकते हैं और वो गवर्नमेंट की ओर से इंसेंटिवाइज्ड भी होता है। ठीक है, कृषि विज्ञान केंद्रास की बात करें तो देखिए ये एक इंटीग्रल पार्ट है नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सिस्टम का। फर्स्ट केवीके था, इसे 1974 में पुदुचेरी में तैयार किया गया था। कृषि विज्ञान केंद्र आम भाषा में भी आप समझेंगे तो यहां पर एग्रीकल्चर को साइंस के साथ जोड़ा जा रहा है। मतलब जो साइंटिफिक मेंबर्स होते हैं ये सभी लोग मिलकर अच्छी क्वालिटी के seed, planting material, bio agents, livestock ना केवल डेवलप करते हैं, रैदर उनको फार्मर्स के लिए अवेलेबल भी करवाते हैं, प्रोड्यूस करके उसे अवेलेबल करवाते हैं। और जो फंडिंग होती है केवीके की वो 100% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फाइनेंस की जाती है। देखते हैं अगला आर्टिकल जो कि कोडुमंडल एक्सकेवेशन के बारे में है। जो कोडुमंडल विलेज है तमिलनाडु का, वहां पर एक्सकेवेशन किया गया जिसमें हमें कुछ बरियल रिचुअल्स और आफ्टर लाइफ कॉन्सेप्ट जो मेगालिथिक कल्चर में हुआ करता था उसके बारे में जानकारी मिली।
मेगालिथिक कल्चर पे बात करेंगे, उसके पहले हम कोडुमंडल एक्सकेवेशन के बारे में बात करते हैं। रिसर्चर्स ने 250 कैन सर्कल्स को आइडेंटिफाई किया। कैन का मतलब होता है सर्कुलर, गोल। पत्थरों को ऐसे जोड़कर गोल गोल आकृति बना ली जाती है, जैसा आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, और बीच में किसी को बरी कर दिया जाता है, दफना दिया जाता है उसके मरने के बाद। ये जो बरियल हमें मिला है वो एरोड डिस्ट्रिक्ट में मिला है, जो कि तमिलनाडु में सिचुएटेड है। ये जो नोयल रिवर है, कावेरी नदी की ट्रिब्यूटरी है नोयल रिवर, उसी के बैंक पे मिला हुआ है। अर्लियर एक्सकेवेशन से हमें ऐसा पता चलता था कि जो रीजन है वो फिफ्थ सेंचुरी बीसी से फर्स्ट सेंचुरी बीसी के बीच में ट्रेड कम इंडस्ट्रियल सेंटर हुआ करता था। अब हमें पता चला कि अच्छा ये एक मेगालिथिक सेंटर भी था और यहाँ पर मेगालिथिक जो कल्चर है वो भी हमें देखने को मिल रहा है। हमें रेक्टेंगुलर चैम्बर्ड सिस्ट मिले हैं, यानी कि मकबरे मिले हैं जो कि चार आकृतियों में बने हैं, चौकोर आकृति में बने हैं, जो कि दो मीटर लंबे और छह मीटर चौड़े हैं, स्टोन स्लैब्स में हैं, जिनके किनारे किनारे कई सारे बड़े बड़े पत्थर जोड़ के एक सर्कुलर आकृति जो है वो बना दी गई है। उम्मीद ये की जा रही है कि किसी विलेज हेड या फिर कम्युनिटी के हेड का बरियल होगा, क्योंकि किनारे जो पत्थर लगाए गए हैं ईस्ट और, और वेस्ट में वो बहुत बड़े बड़े लगाए गए हैं। इससे लगता है कि इस व्यक्ति को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है बरियल में। एट द सेम टाइम यहाँ पर हमें लाइफ आफ्टर डेथ के भी एविडेंसेस मिलते हैं, मतलब वो लोग मृत्यु के बाद भी जीवन में विश्वास रखते थे, क्योंकि वहां पर बर्तनों में या बाउल्स में ग्रेन्स और अदर चीज़ें भी रखी गई हैं। तो उम्मीद यही रही होगी कि ये व्यक्ति जो अगला जीवन प्राप्त करेगा उसमें ये चीज़ें उसके काम आ जाएंगी। देखिए यहाँ पर मैं मेगालिथिक कल्चर के बारे में आपको कुछ बता देता हूं। इतिहास को हम पढ़ने के लिए कुछ टाइम स्पैन में डिवाइड करते हैं और कुछ उस टाइम स्पैन को हम एक आइडेंटिटी देते हैं। एग्जाम्पल दूंगा तो समझ में आएगा। Indus valley civilization, time span तो डिस्प्यूटेड है, कोई 3300 से 1750 बीसी बोलता है, 2000 बीसी बोलता है, बिफोर सेंचुरी, कोई बोलता है कि 2500 से 1750 बीसी के बीच में था टाइम स्पैन, तो ये तो विवादित है। तो इस टाइम स्पैन को क्या कहा गया? इंडस वैली सिविलाइजेशन, मतलब इस पूरे टाइम पीरियड को आइडेंटिटी किसकी दी गई? इंडस रिवर की। आगे बढ़ते हैं, आता है ऋग्वैदिक पीरियड, मतलब एक ऐसा कालखंड जहां पे ऋग्वेद के हिसाब से काम किए जा रहे थे, तो आइडेंटिटी किसकी दी गई? ऋग्वेद की दी गई। आगे बढ़ते हैं, आता महाजनपद पीरियड, मतलब इतिहास का वो समय जब महाजनपदों का विकास हुआ और उन्होंने रूल किया, तो हमने उस टाइम स्पैन को आइडेंटिटी किसकी दी? महाजनपदों की दी। बिल्कुल वैसे ही इतिहास का एक कालखंड था जिसे कहा गया मेगालिथिक कल्चर, वहां पर आइडेंटिटी किसको दी गई? मेगालिथ्स को दी गई। मेगालिथ का मतलब क्या होता है? मेगा का मतलब होता है बड़ा और लिथ का मतलब होता है पत्थर, मतलब बड़े बड़े पत्थरों को आइडेंटिटी मानकर उस पूरे टाइम पीरियड को डिसाइड किया गया। अब देखिए जो मेगालिथिक कल्चर है वो ऐसा कोई अलग से टाइम स्पैन पीरियड नहीं था, बल्कि वो एक पैरेलल पीरियड था। मतलब जब स्टोन एज चल रहा था तब भी मेगालिथिक कल्चर चल रहा था अलग अलग एरिया में, जब महाजनपद पीरियड चल रहा था तब भी मेगालिथिक कल्चर चल रहा था, वहां नहीं जहां महाजनपद पीरियड चल रहा था, किसी अन्य स्थान पर, ठीक है। तो ये एक पैरेलल कल्चर था जो अलग अलग स्थानों पे चल रहा था। अब आपके मन में सवाल होगा कि कहां चल रहा था, तो नॉर्थ में जम्मू कश्मीर में, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में और साउथ इंडिया का जो डेक्कन का पीरियड है, डेक्कन का जो रीजन है, वहां पर लार्जली हमें जो मेगालिथिक कल्चर है वो देखने को मिलता है।
जो मेगालिथिक कल्चर था वो एक्चुअली में बरियल्स पर बेस्ड है। सोचिए कि एक ऐसा पीरियड जहां पर हम बरियल्स को आइडेंटिटी मान रहे हैं। मेगालिथ में होता यह था कि एक व्यक्ति को बीच में दफनाया जाता था और उसको बड़े-बड़े पत्थरों से चारों ओर से घेर दिया जाता था। तो जिन जिन लोकेशंस पे हमें ये चीजें मिली हैं उस पूरे लोकेशन को हम मेगालिथिक कल्चर का पीरियड मानते हैं। मतलब ये हमने उनका एक कल्चर मान लिया। अब ये जो स्ट्रक्चर तैयार किया जाता था या तो ये बरियल साइट्स पर होता था या फिर किसी की स्मारक तैयार करने के लिए ऐसा किया जाता था। मेगालिथिक कल्चर आपको ज्यादातर न्योलिथिक स्टोन एज में ही मिलेगा। न्योलिथिक पीरियड के पैरेलल आपको मेगालिथिक कल्चर भी मिलेगा, लेकिन हमको इसके कुछ एविडेंसेस मेसोलिथिक पीरियड में भी मिलते हैं। अब वैसे आप इसका टाइम स्पैन देखेंगे तो आपको 2500 बीसी से लेकर 2200 बीसी के बीच तक ये पूरा कल्चर आपको मिलेगा। लेकिन लार्जली ये आपको यहाँ पर तो देखिए टाइम पीरियड 1500 बीसी से 500 बीसी के बीच दिखा है, दिखा गया है आयरन एज के पैरेलल। लेकिन अगर आप कुछ इतिहास की किताबों में देखेंगे तो ये आपको 1000 बीसी से 200 बीसी के पैरेलल मिलेगा। मतलब इस समय जो कल्चर चल रहा था अन्य स्थानों पे वो चल रहा था। साउथ इंडिया में डेक्कन के रीजन में मेगालिथिक कल्चर भी चल रहा था। महाराष्ट्र में मेनली विदर्भ के रीजन में, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ पर आपको मेगालिथिक कल्चर देखने को मिल जाएगा। तो होपफुली कि मेगालिथिक कल्चर आप समझ गए हैं। वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे के बारे में बात करते हैं। अब ये तो 17 जून को सेलिब्रेट किया गया। डे पर तो यूपीएससी क्वेश्चन नहीं पूछती, लेकिन वो क्रोकोडाइल पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उन्होंने पहले भी पूछा हुआ है। इंडिया में कई तरीके के क्रोकोडाइल्स पाए जाते हैं, तो उनके टाइप्स देखते हैं। मगर या फिर मार्स क्रोकोडाइल, इनका हैबिटेट होता है फ्रेश वाटर। ये सदर्न ईरान से लेकर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं। भूटान और म्यांमार में ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी कि समाप्त हो चुके हैं। आईयूसीएन स्टेटस इनका वल्नरेबल है और साइट्स के अपेंडिक्स में ये अपेंडिक्स वन में है, मतलब हाईएस्ट लेवल का जो प्रोटेक्शन है वो इनको दिया गया है। थ्रेट्स इनको है, हैबिटेट इनका समाप्त हो रहा है या फिर फिशिंग इक्विपमेंट में कई बार ये फंस जाते हैं और कई बार इनका कॉन्फ्लिक्ट भी हो जाता है ह्यूमंस के साथ, तब भी इनको खतरा हो जाता है। दूसरा है एस्चुरियन या फिर साल्ट वाटर क्रोकोडाइल। जो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल होते हैं वो अर्थ के सबसे बड़े लिविंग क्रोकोडाइल स्पीसीज में से माने जाते हैं, जो कि साल्ट वाटर हैबिटेट में ही रहते हैं या फिर ब्रैकिश वाटर में रहते हैं। इनका जो हैबिटेट होता है वो इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पर आपको मिलेगा और साउथ ईस्ट एशिया और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में भी मिलेगा। इनका आईयूसीएन स्टेटस लीस्ट कंसर्न है, इनकी संख्या पर्याप्त मात्रा में है। इनको जो थ्रेट है वो इलीगल हंटिंग, हैबिटेट लॉस या फिर चूंकि ऐसा माना जाता है कि ह्यूमंस के ऊपर हमला करते हैं, मैन ईटर हैं, इसीलिए लोग इनको जब देखते हैं तो इनके ऊपर हमला भी कर देते हैं। तीसरा है घड़ियाल। घड़ियाल का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक समय में ये बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान हर जगह पाए जा रहे थे, लेकिन अब ये काफ़ी सीमित जगहों पे पाए जाते हैं इंडिया और नेपाल में। इनका जो प्रोटेक्टेड एरिया है वो है नेशनल चंबल सेंचुरी और कतरनियाघाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ पर ये पाए जाते हैं। देखिए इस पर घड़ियाल पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है। उन्होंने पूछा था ये किस रिवर में पाए जाते हैं और ऑप्शन में चंबल रिवर था, वही करेक्ट आंसर था। तो यूपीएससी ने इस पर प्रश्न पूछा है, मतलब इस नेचर के प्रश्न पूछे जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, मतलब इनकी संख्या आप समझ रहे हैं कि नेपाल और इंडिया में ही पाए जा रहे हैं तो संख्या कम है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया गया है। थ्रेट डैम का या फिर बराज का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, वाटर एब्स्ट्रैक्शन तैयार किए जा रहे हैं, फिशिंग नेट में फंस जाते हैं, रिवर बेड में कल्टीवेशन किया जाता है, सैंड माइनिंग की जाती है, तो इनको खतरा होता है। अगला आर्टिकल सिविल सर्विसेज बोर्ड के बारे में है। हम अक्सर देखते हैं कि कोई सिविल सर्वेंट अगर किसी पॉलिटिकल मास्टर के साथ विवाद में आ जाता है तो उसका ट्रांसफर कर दिया जाता है या फिर ट्रांसफर की धमकियां दी जाती हैं। ये एक बहुत बड़ी समस्या है जिससे सिविल सर्वेंट एक फ्लो में एक जगह पे अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं। जब उनकी लोकेशन को बार-बार चेंज किया जाता है तो उन्हें काम करने में बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि नई लोकेशन की कंडीशंस को उन्हें समझना पड़ता है। इस समस्या के समाधान के लिए पंजाब सरकार ने पिछले हफ्ते एक 3 मेंबर सिविल सर्विसेज बोर्ड का गठन किया, जो कि आईएएस के ट्रांसफर और उनकी पोस्टिंग को स्टेट में डिसाइड करेगा। उनकी रिकमेंडेशन पर यह काम किया जाएगा। तो क्या ये उन्होंने खुद से किया? नहीं। इसका बैकग्राउंड ये है कि ब्यूरोक्रेसी को पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से बचाने के लिए 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि सेंटर और स्टेट के लेवल पर सिविल सर्विसेज बोर्ड का गठन किया जाना चाहिए, जो कि सिविल सर्वेंट्स के ट्रांसफर एंड पोस्टिंग को ध्यान में रखें, गलत तरीके से उनकी ट्रांसफर या पोस्टिंग ना की जाए, और उनका एक मिनिमम टाइम पीरियड भी रखा जाए कि एक व्यक्ति अगर किसी स्थान पर पोस्ट किया गया है तो वो मिनिमम इतने समय तक वहां पर रहेगा। सभी स्टेट्स को सिविल सर्विसेज बोर्ड बनाने को कहा गया, लेकिन ज्यादातर स्टेट्स ने इसे फॉलो नहीं किया। अच्छी बात यह है कि पंजाब ने इस चीज को अभी फॉलो कर लिया है। फंक्शंस ये होते हैं इस बोर्ड के कि किसी भी सिविल सर्वेंट का अगर ट्रांसफर किया जा रहा है उसके फिक्स टेन्योर के पहले, जो कि डिसाइड किया जा सकता है, तो वो उसको डिसाइड करेंगे कि ये सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उनको एनुअल रिपोर्ट हर साल पहली जनवरी को देना होगा कि उन्होंने पिछले साल किस प्रकार से कैसे काम किया। कॉम्पोजिशन में इसका हेड एक चीफ सेक्रेटरी होता है स्टेट का, senior most additional chief secretary, board of revenue financial commissioner, board of revenue के चेयरमैन और फाइनेंशियल कमिश्नर, ये भी इसके मेंबर होते हैं। एडिशनल वे में principal secretary, department of personnel के सेक्रेटरी, ये भी इसके मेंबर होते हैं। इनका काम ये होता है कि अगर किसी व्यक्ति को उसके टेन्योर के पहले, मतलब एक स्पेसिफाइड टाइम पीरियड के लिए कहीं पर उन्हें रखा जाएगा, उसके पहले अगर ट्रांसफर किया जा रहा है तो वो रीजन रिकॉर्ड करेंगे, बात करेंगे उस व्यक्ति से और स्पेसिफाई करने का प्रयास करेंगे कि उसे गलत तरीके से ट्रांसफर ना किया जाए और फिर जजमेंट देंगे। हालांकि जो फाइनल अथॉरिटी होगी वो चीफ मिनिस्टर ही होंगे। अगला आर्टिकल आर्कटिक सी के बारे में है। National centre for polar and ocean research NCPOR ने अभी लार्जेस्ट डिक्लाइन रिकॉर्ड किया है आर्कटिक सी का पिछले 41 सालों में। देखिए, वैसे तो 1979 से लेकर 2018 तक लगातार पिछले 40 सालों में जो आर्कटिक सी है उसकी बर्फ कम होती जा रही है, जो उनका आइस है वो कम होता जा रहा है, लेकिन जो डिक्लाइनिंग रेट था वो 4.7% था। जुलाई 2019 में डिक्लाइन रेट 13% रिकॉर्ड किया गया, मतलब बहुत ज़्यादा है। हो ये रहा है कि गर्मियों में बर्फ पिघलती है और सर्दियों में जमती है, लेकिन सर्दियों में बर्फ कम जम रही है because of global warming और गर्मियों में ज़्यादा पिघल रही है। ऐसा हुआ तो 2050 तक आर्कटिक सी पूरी तरीके से बिना आइस के हो जाएगा, ये खतरा बना हुआ है। अगला आर्टिकल नीरा के बारे में है। Khadi and village industries commission ने एक बहुत यूनिक सा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसमें वो प्रमोट करेंगे नीरा और पाम जिगरी के प्रोडक्शन को ताकि एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो। नीरा एक तरीके का पेय पदार्थ है और पाम जिगरी का मतलब होता है कि ताड़ के पेड़ से जो लिक्विड निकलता है उससे बनाया जाने वाला गुड़। जो ऑब्जेक्टिव है, जो एम है वो ये है कि नीरा को सॉफ्ट ड्रिंक के सब्स्टिट्यूट के तौर पे इस्तेमाल किया जाए। जो आप कोल्ड ड्रिंक पीते हैं उसकी जगह पे आप नीरा का इस्तेमाल करें, इससे आदिवासी को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, जो दहानू है पालघर डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में, वहां पर इसे लॉन्च किया गया है। नीरा में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है। अब देखिए नीरा के साथ कुछ ध्यान देने की आवश्यकता होती है, मैं आपको बता दूं कि ताड़ के पेड़ से यानी कि पाम ट्री से नीरा भी निकलता है और एक और पेय पदार्थ निकलता है जो नीरा का ही एक रूप होता है, उसे लोकल लैंग्वेज में ताड़ी कहा जाता है। ताड़ी के साथ दिक्कत ये होती है कि उसमें लिकर की कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, मतलब वो एक नशीला पदार्थ होता है। तो उसमें अंतर क्या होता है, नीरा उससे कैसे डिफरेंट है? देखिए नीरा को होता यह है कि जो ताड़ का पेड़ होता है उसमें जो हरे हरे पत्ते निकलते हैं उनकी ब्रांचेस को काट के वहां पर कुछ आप एक जो घड़ा है या फिर कोई और बर्तन लगा देते हैं और एक रात में उसमें सफेद कलर का एक लिक्विड निकलता है, वो नीरा होता है। अब यहाँ पे ध्यान ये देना होता है कि नीरा को आपको मॉर्निंग में सनराइज के पहले कलेक्ट कर लेना होता है। सनराइज के पहले अगर आपने उस लिक्विड को कलेक्ट कर लिया तो उसमें कोई भी अल्कोहलिक कैरेक्टरिस्टिक नहीं होता, लेकिन जब वो धूप में पाँच सात घंटे रह जाता है तो उसमें जो ट्वेल्व परसेंट शर्करा होता है वो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। फिर उस लिक्विड में पाँच परसेंट तक अल्कोहल की मात्रा आ जाती है, फिर वो एक नशीला पदार्थ बन जाता है। लेकिन अगर उसे सूर्योदय के पहले निकाल लिया गया तो वो बिल्कुल एक सॉफ्ट ड्रिंक होती है जिसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल एबिलिटी होती है। दस करोड़ पाम ट्रीज हैं इंडिया में, कई सारे स्टेट्स में इनका इस्तेमाल कई तरीके से किया जा सकता है। Candied, milk chocolate, palm cola, ice cream बनाने के लिए अगर इसे प्रॉपरली मार्केट किया जाए तो महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, दमन एंड दीव, दादर नगर हवेली, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। नीरा का इस्तेमाल अगर किया जाए तो हम ग्लोबली भी इसमें लीड कर सकते हैं। Khadi and village industries commission के बारे में बात करते हैं, एक स्टैचुरी बॉडी है और 1956 में कमीशन की गई थी। Ministry of micro small and medium enterprises के तहत काम करती है। ये विलेज इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने के लिए अपना जो प्रयास है वो करते रहते हैं। अब देखिए क्विक रिवीजन कर लेते हैं ट्रू फॉल्स में। गरीब कल्याण रोजगार अभियान, ये लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी देगा माइग्रेंट वर्कर्स को और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ही केवल इसे लॉन्च कर रहा है। बताया था ना, बारह मिनिस्ट्रीज हैं इसमें, तो फिर ये तो गलत हो गया, ओनली लगा दिया ना, ये हो गया फॉल्स, ठीक है। दूसरा कुडुमनाल एक्सकेवेशन के बारे में है, ये मेगालिथिक कल्चर के कॉन्सेप्ट को पोर्ट्रे करता है, आंध्र प्रदेश में है। बताइए याद आ रहा है, तमिलनाडु में था ना, ये भी गलत हो जाएगा। Salt water crocodile, IUCN status vulnerable, east coast of India में पाया जाता है, South East Asia, northern Australia, बताइए सही है गलत है, याद करिए। साल्ट वाटर क्रोकोडाइल बहुत बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं, बहुत बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, नॉट मात्रा, संख्या में पाए जाते हैं, तो वल्नरेबल नहीं है, ये लीस्ट कंसर्न है, ये भी फॉल्स हो गया। नीरा नीम ट्री से निकलने वाला हेल्थ ड्रिंक है, अब तो समझ में आ रहा है तो गलती है ना। और चौथा है कि जो Khadi and village industries commission है ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंतर्गत आता है, ये भी गलत है, ये तो एमएसएमई के अंतर्गत आता है ना, तो ये वाला भी गलत हो गया। ये तो देखिए अभी बताया है ministry of micro small and medium enterprises के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर देखिए आपने इसको क्विक रिविजन में ऐसे एमसीक्यू सॉल्व कर लिए। यहाँ पर एंड में वही कि जैसे हर दिन यहाँ पर टेन एमसीक्यूज अपलोड किए जा रहे हैं विद डिस्कशन, तो आप उन्हें ज़रूर सुनें, वो आपके पूरे डिस्कशन को सब्सटीट्यूट कर देगा। यहाँ पर आपने ट्रू फॉल्स सॉल्व किया है, इसने आपको स्ट्रॉन्ग कर दिया है। हम थोड़ा पीछे से लेके चलते हैं ताकि अगर आपने दो चार दिन में कुछ चीज़ें मिस भी की हैं तो वो आप रिकॉल कर पाएँ। तो ये जो आपके एमसीक्यूज का पार्ट है ये आपकी तैयारी को पूरा कंप्रहेंसिव कर देगा Prelims के, तो आप इसे मिस ना करें। जिस वे में आप Prelims Booster को कंटिन्यू कर रहे हैं बिल्कुल उसी तरीके से आप ये जो एमसीक्यूज की सीरीज है इसे भी फॉलो करते रहें। तो आज के सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.